अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं Ali gohar Baloch, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Ali gohar Baloch। हम हैं आज डेजर्ट एरिया में और आज आपको दिखाया जाएगा कि लोग किस तरह रहते हैं, मतलब घर किस तरह के बनाते हैं और किस तरह रहते हैं। इसमें ये है थर, थर का एरिया है पूरा। ये आप देख रहे हैं डेजर्ट है, पूरा का पूरा थर है और इधर रेत ही रेत है, दूर दूर तक कोई नज़र नहीं आ रहा। ये बस हम खड़े हुए हैं, ये हमारी गाड़ी है और ये है जनाब झोपड़ी। इसी तरह के घर बनाते हैं लोग रहने के लिए और इसी तरह रहते हैं। तो ये यहाँ पे इनका माल मवेशी वगैरह वो भी रखते हैं और रहते हैं। ये है झोपड़ी, ताकि थोड़ा अंदर से भी आपको दिखाते हैं इसका व्यू किस तरह का है। ये देख सकते हैं इसकी, देख सकते हैं इसकी गेट वगैरह और ये बाहर से इस तरह का लुक कुछ बनाते हैं। और ये हमारे थर में हाँ झोपड़ियाँ जो है बेहतरीन होती हैं। और थर है ये बॉर्डर के बिल्कुल करीब है, तकरीबन पचास से साठ किलोमीटर बॉर्डर से दूर है। और ये रहा गेट इसका, ये है कुछ अंदर की लुक, आपको अंदर की लुक दिखाते हैं। ये देख लें जी, अंदर कुछ इस तरह का बना हुआ है, ये देख लें। ये अंदर वाली साइड बनी हुई है, ये इस तरह के बीच में कोई बिल्कुल खंभा नहीं है। ये देखें, ये देख लें, माशाअल्लाह से तमाम बेहतरीन और ख़ूबसूरत घर बने हुए हैं। ये इसका थोड़ा टूट गया है नीचे से ये, लेकिन फिर भी सही है। वीडियो अच्छी लगे जी लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम आपके लिए मेहनत करके ये ऐसी ऐसी चीज़ें निकाल के ले आते हैं। और ये रहा ये घर, इसी तरह लोग रहते हैं। ये मतलब सर्दियों के दिनों में इधर आ जाएंगे और गर्मी में जो है वो अभी कहीं और बैठे हुए हैं पानी वाली जगह पे। लुक चेक करें इसका, इसमें पानी बिल्कुल अंदर नहीं आता और पानी जो है बाहर ही बाहर से चला जाता है।
ये है बाहर की तरफ़ जा रहा है। इसको मैं एक बार बंद कर लूँ। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस छोटे से व्लॉग का यहीं करते हैं एंड। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो तक। तब तक के लिए दें हमें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।